Hello guys, I am Ranjeet Patel, आप देख रहे हैं Rantechnical यूट्यूब चैनल में आपका welcome है। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि low valu content की error क्यों आ रही है। काफ़ी लोग google AdSense के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो low valu content की error काफ़ी लोगों को आ रही है। काफ़ी लोगों ने मेरे से डिस्कस किया कि सर इसके ऊपर डेडिकेटेड एक वीडियो बनाइए, क्योंकि low valu content की error सभी लोगों को आ रही है। क्योंकि अभी जो स्टार्ट किए हैं, जिसने बिगनर हैं, जिसने अभी blog स्टार्ट किया, अच्छा content डालने के बाद भी उनको low valu content की error आ रही। तो क्या प्रॉब्लम है आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ, और यह प्रॉब्लम क्यों आ रही है। सबसे मेन पॉइंट आता है कि यह प्रॉब्लम क्यों आ रही है, 2021 में क्यों आ रही है। पहले भी आती थी बट इतनी ज़्यादा नहीं आती थी। अभी अभी क्या हुआ है कि low valu content की error बहुत ज़्यादा आ रही है। पहले क्या था, program policy की error आती थी तो उसको रिमूव कर सकते थे आसानी से। लोगों को low valu content की error आती है, क्यों आ रही है वो आज की इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकली बताने वाला हूँ, जिससे आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा और आप वह यह स्टेप फॉलो करके google AdSense का approval ईजिली ले सकते हैं। Google AdSense ही बेस्ट एड नेटवर्क प्लेटफॉर्म है जहां से अच्छी खासी अर्निंग होती है और अच्छा खासा सीपीसी मिलता है। काफ़ी लोग इसको तो बाय करते हैं एंड सेल की हेल्प कर सकता हूँ। ओके गाइस, इसलिए जो इस रेड कलर की सब्सक्राइब बटन उसे दबाएं, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। और आपको जो भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ओके गाइस, करते हैं वीडियो स्टार्ट। अब low valu content की error क्यों आ रही है, काफ़ी लोगों का डाउट था। Low valu content की error इसीलिए आ रही है, काफ़ी लोग एक ही निश पे वर्क कर रहे हैं, मल्टीपल उसी निश पर ऑलरेडी blog हैं और उसी में blog क्रिएट कर रहे हैं, और क्या हो रहा है, कॉम्पिटिटर से कम content पब्लिक कर रहे हैं, तो उसको approval क्यों देगा भाई गूगल? गूगल क्यों देगा उसको, रैंक भी क्यों करेगा, google adsense approval क्यों देगा? आपके क्वालिटी content है बट आपका content ज़्यादा नहीं है। कहा जाएगा आपका कॉम्पिटिटर का आपका हंड्रेड क्यूट्स है, एक कंपैरिजन के आपके कॉम्पिटिटर का एंड वन थाउजेंड वर्ड का content है, आर्टिकल पोस्ट है, एक डेडिकेटेड पोस्ट है, और आपने 500 वर्ड की पोस्ट क्रिएट करके पब्लिक कर दी, तो ऐसा नहीं है कि आपको google AdSense approval दे देगा। तो उसमें डायरेक्ट google AdSense क्या बोल देगा, low valu content, क्योंकि इस content में वैल्यू नहीं है। और low valu content मतलब content है जो कम है, आपको content प्रॉपर कॉम्पिटिटर से अधिक डालना है और अपनी पोस्ट को अपनी पोस्ट को एंड प्रोफेशनल टाइप से डिज़ाइन करना है। ये कारण है काफ़ी लोगों को डाउट क्लियर पता नहीं चल पाता कि किस कारण से low valu content की error आ रही। अगर जैसे आप कुछ किसी भी निश पर काम कर रहे हैं तो पहले आपको उसको रिसर्च करना है। अगर उस रिसर्च में आपको माइक्रो निश कीवर्ड मिलता है और अगर आप उसमें वर्क करते हो तो चांसेस है कि आपको AdSense approval हो जाएगा। बट अगर आप कॉम्पिटिटर कंपटीशन वाले कीवर्ड पे काम कर रहे हो तो आपको कॉम्पिटिटर को उससे ज़्यादा कंटेंट पब्लिक करना पड़ेगा एंड पोस्ट पब्लिक करनी पड़ेगी और उससे अच्छा प्रोफेशनली एसईओ करना पड़ेगा और आपको जो थीम है प्रोफेशनल टाइप से डिज़ाइन करके एंड या कस्टम करके सब कुछ प्रॉपर वर्क करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपने बिगनर हैं एंड आपने कुछ भी लिया, कुछ भी पब्लिक किया, कॉपी पेस्ट, ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। अगर आप माइक्रोनिश पर काम करते हैं, माइक्रोनिश का यह बेनिफिट होता है कि अगर माइक्रोनिश पर काम करते हैं, कंटेंट आप अच्छे डालते हैं, अच्छे पब्लिक करते हैं, hundred content hundred cues public करते हैं या 500 वर्ड भी पब्लिक करते हैं माइक्रोनिश कीवर्ड पे, तो उसमें गूगल AdSense का अप्रूवल मिल जाता है, क्योंकि उसमें आपका कॉम्पिटिटर नहीं रहता। कॉम्पिटिटर नहीं रहता तो आपको उसमें अप्रूवल दे देता है, क्योंकि डेडिकेटेड जब आपका एक ही ब्लॉग उस कीवर्ड पे अच्छा रहेगा तो गूगल AdSense उसको फास्टली अप्रूवल दे देगा। अगर आपने कंपटीशन वाला कीवर्ड लिया, उसमें अच्छा ब्लॉग भी बना दिया, बट उसमें कंटेंट कब कम पब्लिक करने के कारण आपको low valu content की error आ जाती है, program policy की error आ जाती है। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि आपको माइक्रोनिश कीवर्ड फाइंड करना है। माइक्रोनिश कीवर्ड जितना आप फाइंड करेंगे उतना ही आपको बेनिफिट होगा। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि आप अगर one week, total one week में आप कीवर्ड फाइंड करते हैं तो आपको माइक्रोनिश कीवर्ड फाइंड करना। और अगर मेरा एक्सपीरियंस लेना है तो उसकी वीडियो आई बटन पे दे दूँगा, आप वहाँ जाके देख सकते हैं कि मैं कैसे फ्री में कीवर्ड रिसर्च करता हूँ। काफ़ी लोग बोलते हैं पैड टूल्स का यूज़ करो, मैं पैड टूल्स को फ्री में यूज़ करके, पैड टूल्स को फ्री में यूज़ करके कीवर्ड रिसर्च करता हूँ, जिससे मनी इन्वेस्ट किए बिना ही मैं कीवर्ड फाइंड कर सकूँ। ओके गाइस, आपको माइक्रोनिश पे काम करना है। आपको तो पता ही होगा कि गूगल AdSense approval से टर्म एंड कंडीशन क्या क्या है, उसको क्या क्या चाहिए। और अभी प्रेजेंट में 2021 में आपको कंटेंट से रिलेटेड आपको अधिकतम कंटेंट पब्लिक करना है, अपलोड करना है। अगर आप वर्डप्रेस में या आप ब्लॉगर पे हैं तो आपको अधिकतम कंटेंट पोस्ट करना है, क्योंकि कंटेंट से ही आपको अप्रूवल मिलता है। ऐसा कुछ भी नहीं है पहले का था, पहले तो आप एंड टेन पोस्ट में भी अप्रूवल ले लेते, 2010 की बात है वो। अब क्या हो गया 2021, 2021, 2021 पे आसानी से अप्रूवल नहीं मिल जाएगा, क्योंकि ब्लॉगिंग की जर्नी में काफ़ी लोग अभी कंपटीशन हाई हो चुका है। कंपटीशन हाई हो जाने के कारण काफ़ी लोगों को अभी program policy error आ रही, low valu content की error आ रही, फिर नेक्स्ट ईयर कुछ और error आ जाएंगी या content violation, Content policy से रिलेटेड error आएंगी। इसीलिए अभी आप माइक्रोनिश कीवर्ड फाइंड करके गूगल AdSense का अप्रूवल ले सकते हैं, जिससे आपको उसमें ब्लॉग में कोई कॉम्पिटिटर नहीं रहेगा और आप में उस पर ईजिली रैंक भी हो जाएंगे और उससे अर्निंग कर सकते हैं। ओके गाइस, यह थी वीडियो। आप program policy की error कैसे रिमूव करना है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो, इस वीडियो में मैंने आप बताया कि low valu content की error काफ़ी लोगों को क्यों आ रही है। अगर आप वर्क अच्छे से करोगे तो आपको डेफिनेटली है कि google adsense का approval मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको बाय करने की ज़रूरत नहीं होगी। अभी फ़िलहाल पे गूगल एल्गोरिथम एक और ट्रिक बताता हूँ कि google adsense का approval और कैसे मिल सकता है। low valu content की आपके पास error आई, आ जाने के बाद आपको क्या करना है, कुछ टाइम वेट करना है। कुछ टाइम वेट करने के टाइम पे आपको बैकलिंक क्रिएट करना है, on page SEO, off page SEO करना है, उसको रैंक कराना है गूगल पे। रैंक हो जाने के बाद कुछ कीवर्ड हैं जो आपके ब्लॉग के रैंक हो जाते हैं, फिर आपको क्या करना है, google adsense के लिए अप्लाई करना है। जैसे ही आप अप्लाई करते हैं तो आपको अप्लाई किया, जैसे अभी प्रेजेंट में आपने अप्लाई किया, फिर आपको कुछ टाइम तक regularly per day post public करना है, यूनिक पोस्ट पब्लिक करना है। यूनिक पोस्ट पब्लिक हो जाने के बाद आपको google adsense का approval मिल जाने के बाद कॉपी पेस्ट content डाल सकते हैं कि नहीं, उसकी वीडियो आई बटन पे दे दूँगा, आप वहाँ जाके आसानी से देख सकते हैं, जिससे आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा और आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। क्योंकि google adsense एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप अच्छी अर्निंग भी कर सकते हो और उसमें अच्छा खासा सीपीसी भी मिलता है। काफ़ी लोग बोलते हैं google adsense अल्टरनेट प्लेटफॉर्म होते हैं, बट इतना ज़्यादा सीपीसी नहीं देते, सीपीसी बहुत ज़्यादा कम देते हैं। सीपीसी हाई चाहिए तो आपको एजॉय नेटवर्क को यूज़ करना है एंड तबुला एड नेटवर्क है, आप उसका यूज़ करता कर सकते हैं, एंड मीडिया डॉट नेट है, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। ये ये प्लेटफॉर्म है जो जो मैंने अभी नाम लिया आपको, मीडिया डॉट नेट, तबुला हुआ, एजॉय नेटवर्क हुआ, इसमें ट्रैफिक की आवश्यकता पड़ती है। आपको टेन थाउजेंड पर मंथ ट्रैफिक होना चाहिए आपकी website में और आपको इसका approval मिल जाएगा। और एजॉय नेटवर्क का एक टर्म एंड कंडीशन होता है कि आपका पूरा ब्लॉग इंग्लिश पे होना चाहिए, अदर लैंग्वेज पे नहीं होना चाहिए। जैसे आप हिंदी अदर लैंग्वेज को यूज़ करके ब्लॉग क्रिएट करते हो तो उसमें approval नहीं मिलता। इसीलिए एक ही ऐसा प्लेटफॉर्म है जो अच्छा सीपीसी देता है और अदर अदर लैंग्वेज पे भी google adsense का approval मिल जाता है, बट आपको प्रोफेशनल टाइप से वर्क करना है एंड एज अ सक्सेसफुल समझ के वर्क करना है। अगर आप इस टाइप से वर्क करोगे तो आपको सक्सेस ही मिलेगा, google adsense का approval ही मिलेगा एंड उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब थर्ड स्टेप है जो आपको google adsense approval की टेंशन नहीं लेना चाहिए, आपको टेंशन लेना चाहिए एसईओ करने की, बैकलिंक क्रिएट करने की, on page SEO, off page off page SEO करने की। एंड अगर आप एसईओ करते हैं अच्छे से अपने ब्लॉग पर तो रैंक होने के भी चांसेस हैं और लास्ट में आपको approval मिल जाएगा। ऐसा आप अपना ब्लॉग तैयार करो जिससे गूगल खुद कहे कि आप google adsense approval ले दो, अप्लाई करो और आपको ट्वेंटी आवर के अंदर google adsense का approval मिल जाए। ऐसा नहीं कि आपने अप्लाई किया, program policy की error, low value content की error and Content policy की error, ऐसा नहीं आना चाहिए। आपको ऐसा ब्लॉग तैयार करना जिससे आपको कोई भी error नहीं आना चाहिए। ओके गाइस, इस वीडियो में मैंने आपको डाउट क्लियर कर दिया होगा। अगर आपको जो भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प करूंगा। ओके गाइस, जय हिंद, जय भारत। जाते जाते ओके गाइस, अगर आपको ब्लॉगिंग सीखना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और आपको जो भी डाउट हो blogging, Facebook page and Google AdSense approval से रिलेटेड मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प करूँगा। Okay guys, good bye.